हेलो एवरीवन, विल्कम बैक टो एन एक्सप्लो लिट्रेचर, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे लिट्रेचर इन सिनेमा का यूनिट फॉर्स्ट, जो की है जीम्स मुनेको, दे लेंगवेज ओ फिल्म, साइन्स इन सेंटेक्स, आपने बहुत जाद रिक्वेस्ट करी थी कि इस पर वीडियो बनाईए, तो एल अप्लोड द फिस्ट यूनिट, उसके बाद में जैस आपका रिस्पोंस रहेगा, उसके अक्वर्डिंग, अप्लोड द रेस्ट व द इसलेबिस, तो इसका भी लाइक टागेट रख लेते हैं 100, और व्यूस टागेट 1K, तो ये पू और हिस्टोरियन थे, and as a film critic, इन्होंने The New York Times, The Village Voice, और American Film के बारे में लिखा है, बहुत सारे अलग magazines के अंदर भी, और cultural commentator भी रहे हैं टेलिविजन और रेडियो पे, तो इन्होंने मतब जो पूरे एक film का study है, उसमें अपना बहुत ही ज़्यादा important role है, जो वो play किया है, हमारा सबसे पहला topic है, film semiotics, तो किसे भी film के features को जानने के लिए, identify करने के लिए, या फिर वो कैसा एक message convey कर रही है, या फिर कहें meaning convey कर रही है, अपनी moving images से, उस study को हम semiotics बोलते हैं, और इस ही approach को लेकर, जो हमारे film study के scholars है, वो पुरा एक analysis करते हैं, films का, तो semiotics के definition देखें, तो semiotics एक science है, of studying the language as a system of communication, कि हम कैसे specific science से, words से, rule of grammar, organization, इन सारी चीजों से हम क्या करते हैं, पूरा जो हमारा एक cinema का language हो बनाते हैं, जिससे हमारी जो study of cinema है, उस पे major impact आता है, जो semiotics है, वो provide करता है हम एक method of evaluation, कि चीज़े कैसे बोली जाएंगी, कैसे लिखी जाएंगी, कै sound का structure रहेगा, communication में, जो film theorist है, वो semiotics को apply करते हैं, examine करने के लिए, कि जो film है, वो practice or production of images, sound or sequence से, एक language की तरह काम करेगी या नहीं, मतलब, वो अपना message जो है, वो audience तक पहुचा पाएगी या नहीं, ये एक major aspect रहता है, एक film का, क्योंकि अगर आपने एक film बना दी, और उसम हो क्या रहा है, वो audience तक पहुची दे रहा है, तो उसका कोई फाइदा नहीं है, because the audience will not be able to connect with you, अगर वो आपकी बात ही नहीं समझ पा रहे हैं, तो फिर उस film का कोई मतलब बनता नहीं है, इसलिए जो semiotics है, वो आपका role play करता है, इन चीजों को एक अच्छा सा structure देने में, समझने में, spoken और written तरीके से, मौनेको का work basically दो scholars की theorists पे काम करता है, पहले है Christian और दुसरे है Piers, Christian का work The Imaginary Signifier and Piers का film language बहुत ज़दा important role play करते हैं film semiotics में, और इन्होंने deeply influence भी किया है film theory को 1970 से, जो CS Piers है, late 19th century के American philosopher, उनको ऐसा माना जाता है कि भी नोने क्या करा है, जो term है, हमारी semiotics उसे coin करा है, फिर आपका second topic आता है science, जिसमें हम पढ़ेंगे physiology of perception, तो जो cinema है, उसका अपना ही ये grammar है, वो अपने audio visual medium से, क्या करता है, पूरे images को एक sequence में लगा के, कुछ जो एक message है, उसे interpret करत है, let us say कि हमने दिखाया कि सब लोग ऐसा white कपड़े में है, बहुत पीछे sad sad सा music वज रहा है, तो visual effect क्या हुआ कि, सबने white clothes पहन रखा है, और जो आपका audio effect है, वो क्या हुआ कि पीछे बहुत ही धीमा धीमा या फिर अलगी आपके voice effect होते हैं, जो बहुत ही sad सा, loomy सा environment आप किसी का death हुआ है, तो वो जो चीजे हैं, जो एक आपका audience है, वो कैसे उस चीज को interpret कर पा रहा है, क्योंकि उसकी society में या फर उसका जो एक पूरा environment है, उसमें वो चीजे present है, ठीक है, तो जो grammar है cinema का, that is driven from the language of the people, you know, जहां से भी उस चीज को लिया गया, अगर Hollywood है, तो वहा अपना society से उस चीज को उठाएगा, तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, पूरा एक perception बनाते हैं, हमारे audience का, जो film है, वो एक quasi language है, जिसका मतलब होता है, that even though learning is not needed, with time and repetition, लेकिन जो लोग हैं, वो क्या कर सकते हैं, knowledge skills or sophisticated understanding रख सकते हैं, cinema का कि cinema काम कैसे कर सकता है, ठीक है, तो इस से हमें कोई ज़्यादा, extra classes लेने की ज़रत नहीं, आप time के साथ उस चीज को सीख जाते हैं, कि cinema इस तरीके से work करेगा, तो जो मोनेको हैं, वो suggest करते हैं, that while an educated approach is not necessary to watch and understand a film, जो metaphor है language का, is very much useful to describe a film, कि जो language है, वो बहुत ही important role play करता है, जो आपके science है, अब science का मैं example लेकर दिखा हूँ, तो let us say कि मेरे जो, मतलब मेरी language है, उसमें एक red color का fruit है, जो उसको apple बोलते हैं, अफिल्म में भी वो दिखाया है, तो I'll recognize that कि भाई, ये तो इस actor ने apple पकट रखा है हाथ में, ठीक है, लेकिन अग किसी भी symbol का meaning language से associate होता है, हम जैसे भी उस चीज को देखते हैं, अगर red color की चीज है और हम उसे apple बोलते हैं, तो हमारे लिए apple ही बन गया, लेकिन अगर किसी और society में उस चीज को बनाना बोलते हैं, तो उनके लिए वो बनाना है, तो that totally depends on the language, कि आप किस चीज को देखके क् दिमाग में image बनता है, अगर मैंने बोला apple, तो आपके दिमाग में बनाना नहीं आएगा, आपके दिमाग में apple ही आएगा, क्योंकि आपने उस word के साथ एक image associate कर लिया है, तो this is what they want to show, या फिर what they want to highlight है, in short इसका मतलब यही था, जो पूरी बड़ी speech थी, कि भई, जो आपक दिमाग है, उसने एक word के साथ एक image associate कर रखा है, जो कि आपको film के दिर्यों present किया जाता है, physiological तो function हमने पढ़ लिया, लेकिन Monaco ने दो और तरीके बताए हैं इन चीज़ों को देखने की, एक है ethnographical और दूसरा है psychological, तो ethnographical अप्रोच क्या बोलती है, कि हम क्या करते हैं, मतलब एक literate और sophisticated viewers हैं, जो वो उस चीज़ को interpret कर सकते हैं, based on their knowledge, कि हमने कैसे cultural conventions देखे हैं, अगर आप पढ़े लिखे हैं, तो आप उस चीज़ को समझ पाएंगे, कुछ यह चीज़े होती हैं, जो एक particular class ही समझ पाती हैं, ठीक हैं, अगर मैं कोई एक जोक मालू, stand-up comedy में आपन कि ऐसा colligate था, हमने उसे रोल करके, बिलकुल last में में निकाला, या फिर, you know, I can't even remember any example अभी, तो जैसे भी है, तो middle class के example सी middle class का आद में relate कर पाएगा, उसे एक wealthy या फिर एक rich person नहीं कर सकता, तो उसी तरीके से होता है, कि जिस तरीके का आपका education या फिर knowledge level है, उस तरीके स आप उन चीजों को interpret कर रहे हैं, तो वो था ethnographical approach, दूसरा है psychological approach, जिसमें viewers हैं जो, who are able to incorporate various sets of meaning, observe through different perspectives, अब देखो, कि different perspectives होते हैं चीजों के, ये आपने Facebook में आती थी, वो starting sighting में ऐसी-सी photos, कि न, एक बंदा किसी को पिछे से मार रहा है, तो आपके लिए वो क्या हो सकता है, कि सामने वाले ने उसे मारा, तो अगर मुझे मिलती तो I would have added it into the slides, मतलब क्या होता कि आपका नजरिया मैटर करता है, कि आप उस चीज को कैसे देख रहे हैं, ठीक है, अब ही मेरे को थोड़ा से example याद है, जैसे कि एक fruit की टोकरी है, उसमें दो apple सड़े हुए हैं, तो आप बोलो कि आप सड़े हुए fruits की टोकरी रखी है, और दूसरा आप बोलो कि ये fruits की टोकरी में दो सड़े हुए हैं, मतलब आप उस चीज को कैसे देख रहे हैं, आपका नजरिया क्या है उस चीज को लेके, आपके experience से वो चीज़े निकल के आती हैं, that is the psychological approach, हमारा next topic है, film as language, तो जो Christian है, वो बोलते हैं कि it is not because the cinema is language that it can tell such fine stories, but rather it has become language because it can hold such fine stories, कि cinema है जो वो, it is not because कि जो cinema है वो एक language है, इसलिए वो इतने अच्छी स्टोरी सुना पा रहा है, बलकि जो cinema है, उसने इतने अच्छी स्टोरी को frame किया है, इसलिए वो एक language बन पा रहा है, समझ पा रहे हैं अब इस बात को कि cinema का अपने एक language बन गया है, वहाँ पर कुछ ऐसे इसी चीज़ा दिखाई जाती है, जो कि अलगी रहता है, ठीक है, कुछ तो इतना same-same से scene दिखाई जाते थे, पहले जो movies आती थी, कि जो ये वाला scene तो बहुत ही common रहता था पहले वाली movies में, कि जो beloved है वो higher class से है, फिर जो lover होगा, वो lower class से होगा, उसके पापा शादी को मना करते हैंगे, तो हम आत्म हम उस चीज़ को बिलकुर predict कर रहे हैं, it's not the apt example here, I know, but I just want to present कि कुछ चीज़े इतनी fine हो गई है, कि हमें वो सिधा दिखती है, मतलब वो एक cinema का language है to present the class structure, ठीक है, तो in the language and the scenes, जिससे हमें वो कुछ meanings जो present करते हैं, तो semiotics में, जो हद language होता है, अपनी written या फे spoken form में, are all individual systems, and उनके अपने structure सो science होते हैं, तो जो cinema है, is constituted of image, and image have a more direct relationship with what they signify, तो जो images है, जो cinema में हमें कुछ भी दिखा दे रहे हैं, तो ऐसा नहीं कि हम उसोंने कुछ भी दिखा दिखा दिया है, and we relate it to something else, उनका एक defined meaning होता है, हमारी psychology पे वो depend करता है, कि हम उसे कैसे देख रहे हैं, ठीक है, वो पहले भी हमने बात की, दो प्रोचीज की, कि मुस चीज को कैसा देख रहे है, हमारा perspective बहुत मेंटर करता है, जो another aspect है, specific to the film, is that we have no control over the images, क्योंकि हम तो viewer है हम उस चीज को नहीं change कर सकते है, वो just एक जो हमारा director है, वो ही change कर सकता है, तो जो हमें दिख रहा है, we just have to see that, we have to, you know, look for the meaning about that scene की, हो क्या रहा है वहाँ पर हमें उसको interpret करना है, फिर आतीए बात scenes and sequence की, तो जो scenes and sequence are developed according to the choices that the filmmaker make, the practice that are common in the industry, skill of performers and film genres, तो जो scenes or sequence होते है, वो भी बहुत important role play करते हैं, आप किसी scene को जैसा की दो लोग बैठे हैं, और आपने बिलकुल ऐसा, मैं को scene का तो I cannot recall the name, आप बहुती close, close up scene, that's close up I guess, उससे आप बहुत close से लेंगे, किसी दो वेक्ती पर आप focus करेंगे ऐसा पूरा, तो आपको पता लगेगा कि these two people are the leads और इनकी बात है, जो बहुत minor रखती है, ठीक है, तो किस तरीके से आप shoot कर रहे हैं, चीज़ को वो भी बहुत minor रखता है, कि कहां से, किस angle से वो चीज़े देखी जारी है, अगर wide short है, तो क्या importance होगा, ठीक है, तो वो सारी चीज़े भी आपको बहुती एक deep meaning देती हैं, और let us assume this, ऐसा बोलते हैं ला कि हम, let us take this x and y, वो maths में होता है, तो हम क्या करते थे, connotative तरीके से use करते थे, फिर होता है, denote करना, मतलब कि आप literally जो बोलना चाहते हैं, वाई चीज़, कि अगर यह apple है, तो यह apple ही है, pineapple है, तो pineapple ही है, ठीक है, वो literal meaning होता है, तो film like any other written spoken language communicates meaning through its denotative and connotative potential, तो अपना connotative or denotative potential use करके आप तक है, जो वो किसी भी message को, या फिर किसी भी scene को present करते हैं, और एक image based medium है, film, तो वो strongly denotative है, audio visual तरीके से वो आपको क्या करते हैं, एक reality का पूरा मौयना देते हैं, वही ऐसे चीज़े चल रही हैं, तो जो cinema है, वो दोनों चीज़ों को combine करता है, intrinsically, जो denotative abilities and connotative potential, तो जो film का एक unique aspect यही है, कि वो connotative abilities हैं, जो उसकी, वो depend करती है, primarily on the shots, कि आपने किस तरीके का shot लिया है, अब जो आपका एक villain होता है, अगर आप उसको shoot करेंगा, ऐसा पूरा, या वाइडर चीज़ से, अपर close-up scene में, और उसके चेहरे पर पता लग जाएगा कि यह आदमी कुछ ने कुछ गडबर करेगा, अब serials में नहीं होता है, आपका वो कई बार उनके चेहरे पे ऐसा flash flash सा मारते हैं, कि उनको पूरा जटका लगा है उस चीज से, और एक फिर वो आती हो nagin वाले serials types, I was just looking at a video, उसमें था कुछ ऐसा, कि वो वो चीज आपको understand करना होता है, and that depends on this shots, कि किस तरीके का shot है, जो filmmaker ने वो लिया है, तो इस तरीके से आप यह जो denotative or connotative meaning है, वो समझ सकते हैं, इससे जादा इस वीडियो में cover नहीं करेंगे, otherwise बहुत जादा लंबा वीडियो हो जाएगा, so I hope आपको समझ आया होगा, फिर